जेहिं दोस्तो और वेरी वेरी गूड इवनिंग तो प्यारे दोस्तो जैसा कि आप सो अपने स्क्रिन पर देख रहे हो 12th भी हार्बोर प्रक्षा 2023 का ये यकीन मानो आपके सब्जेक्टिव को बहुत यासान बना सकता है दो फरवरी 2023 के लिए वाइरल प्रसन है ये सारे के सारे सिलेक्टेड कोशन्स है जो कि हर साल एक्जाम में पुछे जाते हैं फ्री पीडियेफ के साथ है पूरे के पूरे आप यूटिव चैनल पर देखे होंगे सब ने सिर्फ और सिर्फ आपको अब्जेक्टिव वीडियो ही थमाया है हम आपको सब्जेक्टिव वीडियो की त्यारी करा रहे हैं सब्जेक्टिव कोश्चन से लेकर के आ रहे हैं आज से नहीं है स्टार्टिंग से हम सब्जेक्टिव वीडियो आपके लिए बना रहे हैं तिस सारे के सारे सब्जेक्टिव कोश्चन 2023 के लिए बहुत ही साधराओं अभी टोटल 20 प्लस कोश्चन सब्जेक्टिव देखेंगे प्लस साथ मुसका पीडियाफ आपको फ्री आफ कोस्ट टेलीग्राम से मिल सकता है और उसके लिए कुछ नहीं करना बस कमेंट सेक्षिन में जाहिए वहाँ पर आप इसे कमेंट कीजिए कि आपको आपक कोश्चन है तो चलिए दिहान से पूरा वीडियो को देखिएगा चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोश्चन आपके स्क्रीन पढ़ा रहा है और बहुत इसराल भासा में लिखा गया हिंदे इंगलिस दोनों का यूज किया गया है तो आप जिसको आपको जो भी ऐसे सूट लगे आप फॉलो करना चलिए दिहान से देखिएगा पहला कोशन स्टार्ट करते हैं पावर अफ लेंस से उसको मिस मत किजिए जो कि पहला कोशन है कहता है किसी उत्तर लेंस को पानी में पूर्णता डूबाने से डूबाने पर उसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है क्यूं आंसर दीजे अगर आप किसी उत्तर लेंस को पानी में डुबाद होगा तो उसका जो फोकस दूरी है न वह बढ़ जाता है तो आखिर ऐसा क्यूं होता है वाई तो इसका आंसर यह होगा ना कि देखिए किसी लेंस की फोकस दूरी निम्र शूत द्वारा दी जाती है कि कि क अपरवांतक तथा माध्यम का अपरवांतनांक तथा आरवन अबं आरटू लेंस के सतों की वरकता तरी जाए है इसी लिए इसी लिए आपका आगे कहता है अता दिये गया लेंस के लिए फ डिरेक्टली प्रोपरस्टल मीउण बाई म्यू माइनस मीउन ठीक है और लेकिन ह के लिए मूगों का पता है की 0 होता है तो अब इसको इसको बटे एयर जब इसको वाटर बटे एयर करने वाले हो तो जबल करोगे ना तो आपका वं सेंपकों क्या आएगा complexenge30 ay का एर के मुकाबले में आपका फोकस दूरी बढ़ जाता है ठीक है क्योंकि जब सॉल करने पर वाटर का भैल्यू ज्यादा आ जाता है चलिए कोशन नमर्टू के दरफ आता है सुर्यदे तथा सुर्यस्त के समय चिति जल प्रतीत की होता है यह आपका तेंथ में भी बहुत इ सुर्ण राइस के समय जो चितिजा है जो लाल कलर का जो दिखता है आपका एटमस्पेर वह ऐसा क्यूं होता है इसके आंसर चलिए कहते हैं लौड रेली लौड रेली अगर कोई वनपीस देखते होंगों तुसमें भी है डार्क रेली किंग ठीक है लौड रेली के नुसार प्रकीर्ण त्रिवता वन तरंग लंबाई लेमडा के फोर्स पावर के व्यक्तुकर मानुपाती होती है ठीक है अर्थात आई डैग ले प्रफोर्शनल टु वन बाई फोर लंडा सुर्योदे तथा सुर्यस्त के समय सुर्य की किरन तिर्ची दिसा में वायू मंडल में अधिक दूरी तै करके हमारे आखों पर पहुंचती है अता परकास के लाल रंग तरंग लंबाई अधिक तथा नीला या बैगनी का कम होता है ठीक है इस कारण से परकास के लाल रंग क प्रकिरनरन कम तथा नीला या बैगनी का प्रकिरनरन सबसे अधिक होता है इससे नीला या बैगनी वायू मंडल में विलीन हो जाती है लाल किरनों का प्रकिरनरन कम होने से वह बचा रहा जाता है इस कारण से सुर्योदा और सुर्यास्त के समय छीति लाल प्रतित होता है लाल का ही में काम है ठीक है चलिए कॉस्चन नमर थर्ड वाय असका एपिर्स ब्लू आपने देखा होगा जब मैं इंग्लीज में वीडियो बनाता हूं मैं कहीं रुपता या अटकता नहीं उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं लेकिन हां हिंदी मुझे दिक्कत होता है जो कि आपने हर वीडियो में देखा होगा यतैंस्चने हों माटता हो फ्लुएंट चनलता है क्योंकि जो में अच्छे से मजबोरी बिचने में हों हिनी में लचा लाना पर रहा है जिस दिनों कि दृए को चाहिए और अप क्कशफों में लोग नोग चाहिए अ मिलेंगे चलिए वाय एसकाई अपिर्स ब्लू आकास निला की दिखाई पड़ता है बहुत इंप्वर्डन कोर्शन से वायू मंदल में जल कन धूल कन धातूओं के कन तथा गैस के अनुपस्तित रहते हैं सुर्य का सुवेत प्रकास इन कनों पर अपतीत होती है कन इन प्रका प्रकास की तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है अता इसका स्काटरिंग यान की प्रकिर्णन कम होता है प्रंतु नीला रंग का तरंग लंबाई सबसे कम होता है इसे प्रकास प्रकिर्णन सबसे अधिक होता है इस कारण से आकास में नीले रंग के प्रकास सबसे अधिक है पाई जाता है जिससे आकास निला यासमानी दिखाई परता है चलिए question number 4 बहुत important है what is light year आप question उठागे देखना अगर subjective type का सिर्फ question पूछा जाता है उसमें ये question बहुत बार पूछा गया प्रकास सुसकी जगें इसको मिष्मत की जगया कता है निर्वात में प्रकास सकेंड में तै की गई दूरी है एक सकेंड मम घ्याल करता है n एक प्रकास यह आपका प्रावर अगर इसको सॉल्व करोगे तो निकलेगा 365 को सॉल्व किजिए ठीक है ओवरल इसको सॉल्व करोगे तो आपका मीटर में आएगा 9.461 इन्टु प्रावर 12 किलो मीटर पर आवर सॉर्ये से प्रकास तक सॉर्ये से प्रित्वी का तक प्रकास को आने में लगवग 8 मिनिट लगता है अता सॉर्ये से प्रित्वी की दूरी 8 प्रकास मिनिट होती है इसको याद रखेंगे ठीक है आगे चलते हैं इसी में प्रित्वी से निकटम तारा की दूरी 22 प्रकास वर्स की है चलिए चलते हैं आगे कोशन नंबर लास्ट जो की फाइब है वाट डू यू अंडर्स्टेंड वाइड इस पर्शन अफ लाइट यह भी बहुत इंपॉर्डेंट है यह आपका पांच नंबर में भी कोश्चन आपको इसको दे सकता है पांच नंबर के लिए आप इसके इस घटना को प्रकास का वर्न वी छेपन कहते है ठीक है इन सातों रंगों को बेवनिया पीला बेवनिया पिनाला से जाना जाता है ठीक है बेवनिया पिनाला से जाना जाता है बैगनी रंग का प्रिजम से विचलन सबसे अधिक तथा लाल रंग का सबसे कम पहले भी बता तो में रहती हैं माण लिया कि लाल तथा बैगनी रंकी किन्हों का विचलन क्रमसा क्रमसा सिगमा आर ओर अपर आपका अपर oxygen क्रमसा मुव R तथा मूव भी है तो इसको solve करोगे ना, आखरे में जो इसको solve करोगे, आखरे में जो इसको solve किया जायागा ना, तो देखना मेरे प्यारे दोस्तों, यही आफ का answer आगा, मी वी माइनस मी वार इंटू ए, अब इसको एक बार देख जरू लेना, वाई, रेड लाइंप इस यूज इन सिग्नल अब डेंजर, बार बार यह कोशन पूछता है कि आखिर रेड लाइट ही क्यों डेंजर का सिग्नल होता है, बहुत इंपोर्टन कोशन ने बता दे रहा हूं, बार बार बोलता हूं, चलिए, लाइट रेले के अनुसार प्रकीर ने तीरवन ल तरग लमाई लैम्डा के फोर्थ पावर के वयक्तु करना पाती होता है, देखो हिंदी में मुझे फ्रॉब्लम होता है, इसलिए यतना ज्यादा आपको फ्रॉआ सा दिक्कत होता है, ठीक है, माफ किजगा, इंग्लिस में इंग्लिस में जो कोई दिक्कत ने होता है, इंग्लिस की वीडियो रहेगी तो में से कोई प्रॉब्लम होता है, लेकिन हिंदी परने बलने होता है, कोशिस में उसको फुलेंड करने का, ठीक है, अर्थात 1 बाई, 1 डाइकली प्रॉपोसेंट 1 बाई 4 लैम्डा, लाल रंग के परकास की तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है, अता इसका प्रकीरिन कम होता है, ठीक है, इस कारण से लाल वस्तु दूर तक चला जाता है, इसमें हमें लाल बहुत दूर सही दिखाई पड़ने लगता है, अता रेलेवे में खत्रे की सुचना लाल बगती सही दी जाती है, तो समझ के क्यूं, क्यूंकि आपका जो लाल रंका को परकास का तरंग का जो लंबाई होता है, ठीक है, याद रखेंगे, चलिए, कोश्चन नमबर सेवन में प्यारे दोस्तों, यह भी एक इंपोर्टन कोश्चन है, यह आप अगर उठा के देखोगे, गेस पेपर, य रहता है, व्यक्तिकरन दो, फड़ाबद सुरोतों, यह अनकी कोहरेंट सोर से निकलने वाली तरंगों से आपसी अध्यार ओपन, सूपर पोजिशन के फल सरूब अपना उत्पन होता है, प्रन्तु विवतरन एक ही तरंग वेब फ्रंट के विभीन विंदूर से चलने वाल सभी चमकीली धार्यां एक ही तरिवता की होती है, प्रन्तु विवतरन में सभी विभीन तरिवताओं के रहते हैं, अलग अलग, ठीक है, तो डिफ्रैक्शन और इंटर्फरेंस में डिफ्रेंस आपने देख लिया, चलिए, आगे क्या कता है, इसी में, व्यक्तिकरन दो, आ प्रतिकरन डिफ्राक्शन धार्यों में निवित्तम प्रतिपन, मिनिममम इल्युमेनेशन के स्थेथी पूर्ण रूप से काली होती है, प्रन्तु वितरन में पूर्ण काली नहीं होती है, ठीक है, चाड़ अबे डिफ्रेंस, नेक्स्ट, क्वेशन नमबर एट, यह भी रि यंद्र की वी ब्रेदन चमता का क्या अर्थ है, यंद्र की वी ब्रेदन चमता का क्या अर्थ है, लेकिन मजबूरी है कि आप लोग हिंदी में ही कुर्शन को ऐसे डिमांड किये थे, इंग्लिस में करोगा तो इंग्लिस में ही लेकर कियाएंगे, हिंदी में किये हो तो हिं इसी का वाट इस मिंड़ा इस वावर आफ एंस्टूमेंट किसे यंद्र की विवेदन छंता वह छंता है जो बहुत ही निकट के तरंग निकट के तरंग लंबाई के प्रती प्रती विंब अलग अलग बना ले एने में 5,890 अंगे स्टरंग तरंग तरंग लंबाई के दो तर कौन से की जाती है कौन के छोटा रहने पर विवेदन छंता अधिक होता है चलिए तो यही था हमारा की आखिर कैसे विजॉल्विंग पावर को ऐसे किसी इस्टूमेंट कर माप सकते है कोश्रम 9 हमारे प्यारे दोस्तों एक्स्प्लेन दा कावज अफ प्रेजेंस ऑफ डार्क लाइनेस इन सोलर इस्टूम बहुत इंपरेंट है सौड वनपट में काली रखाओ की पिस्तिती का कारणार बताए तो देखिये यहां पर यहां पर यहां प्रकास मंडल है ठीक है और प्रकास मंडल में जो काली डाउ बहुत सी काली रखाए है ठीक है इन रखाओ की पिस्तिती का कारण कृफ चौप्स ने बताए देखो वन हफ के तो पताया कि बहुत सी काली रखाए है लेकिन अब काली रखाए क्यू है तो इसका कारण कृफ चौप्स ने बताया है इसके लिए उसने एक नियम दिया कम ता पर सुरिय के परकास से लगतार वन पर प्राप्ट होता है इसमें सात रंग दिखलाई पड़ते हैं फॉरॉन हफोर के नाम का एक विज्ञानिक है जो कि उन्हें बता दिया ठीक है इन रखाओ की पिस्थिति के कारेंग ट्रिप्चौस ने बतलाया है इसके लिए उसने एक न मंडल फोटोस्फियर कहते हैं इसका ताप कई लाख डिग्री या सेंटीग्रेट रहता है इसके चारों और कम ताप वाले घेरा रहता है इसे काला मंडल क्रोमोस्फियर क्रोमोस्फियर कहते हैं प्रकास मंडल ने जब प्रकास चलता है तब इसमें इनमें से कुछ रंग की काल मंदल शोशित कर लेते हैं इसके फल सरूप और वन पर्ट में बहुत सी काली रखाएं दिखाई परदाती है तो फॉन होफ में तुस्ट बताया थी काली रखाएं होती है लेकिन किरिप चॉप्स ने आपको बताया कि आखिर काली रखाएं की होती है चले कोशन नमर टेन जो की लास्ट होगा इस वीडियो का आज की वीडियो का वाट इस फोटो सेल दखो ये भी एक इंपॉर्डन कोशन है कभी कभी आप कोशन बैंग उठा कर देखलो गेस पेपर उठा कर देखलो उसमें सारे कोशन आपको मिल जाएंगे कहता कहता है फोटो सेल परकास का से सिद प्रभाव के सिधान परबनी रहती है या मुख्यचल दो परकर का होता है पहला फोटो में सिप्र परकास सरक सैल दूसरा फोटो स्यल परकास वीडिदी सेल तो हमारे प्यारे दोस्तों ये थे हमारे पूरे के पूरे दस कोशन अब इसका प्योग भी देख लीजिए सिनेमाओं में ध्वनी के पूरा उत्पादन रिप्रोडक्शन में यूज होता है टेलिवेजन तथा फोटोग्राफी में आप इसका उज़ करते हैं अंतरिक्च में सोलर बैटरी दोरा विधुत उत्पन में सरकोप और बत्तियों के अपने अपने आप जलने वाले बुझने वाले तथा क्रॉसिंग पर सिग्नल देने के काम में उसका दरवाजों को अपने आप खोलने तथा बंद करने में बैंक खाजानों इत्यादी में चोरों की सुचना देने के काम में उसके बाद मौसम भी ग्यान भी भाग में दिन के प्रकास की तरी उता मापने के काम में उसके तारों के मापने के काम में तो ये था हमारे प्यारे दोस्तों पूरे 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 फोटो सेल्स का यूज उसका फोटो सेल होता क्या है उसका यूज तो ये था मेरे प्यारे दो चमता भी और साथ में फोकस दूरी भी आपको निकालना है तो चलिए माल लिया कि उत्तल एवं अवतल लेंज की चमता करम सब पी एक पी डैस और एक पी है तो इस से योग की चमता होगी पी बडावर पी प्लस पी टू दोनों को आड़ कर दीजिए तो हम लोग जब निकालेंगे लेकिन यह पी टू बडावर होता है माइनस पी होगा जी पी टू अगर आप ऐसे इधर छोड़ दो तो उधर हो जाएगा आपका माइनस पी बन हो जाएगा तो इसलिए यहाँ पर ह निकल गया लेकिन फोकस दूरी हम लों का पी बडावर वन भाइएफ होता है पी बढ़ाबर वन बाइए तो फोकस दूरी हम लोग का क्या आ जागा इन्फिनिटी आ गया ठीक है तो हम लोग का इसका पोटेंशियल जो छमता था वो तो निकल गया जी रहो और इसका फोकस दूरी इंफिनिटी याने की अनंत होगी अता यह संयोग एक समान काच की प्लेट जैसा कार यह करेगा समझ गए चलिए आते हैं कोशन नमर हम लोग 12 के तरफ कहता है मेरे प्यारे दोस्त पूर्ण पूर्ण आंत्रिक प्रवर्तन क्या हैि जब प्रकास किर्ण माध्यम से विरल माध्यम में पर्वेश करता है तो अपवर्तन के जाता है अर्थात जो आपका इन्सिडेंस का सुझसस क्या होगा इन्सिडेन से बढ़ा हो प्रावर्तन हो जाता है। 90 डिग्री की आपरवर्तन कौन से संगत आपतन कौन यानि की इंसिडेंस एंगल को क्रांतिक कौन कहा जाता है, जिसका मान दोनों मादम की प्रकृति पर निर्भार करता है, डाट ही, पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के लिए एक जो शर्थ है, दो शर्थ है, वो यह होना चाहिए कि परकास सगन से वीरल की ओर चलना चाहिए, दूसरा जो आपका इंसिडेंस है, वो ग्रेटर होना चाहिए आई-सी के मुकाबले में, ठीक है, तो मेरे प्यारे दोस्त, यही था आ पूर्ण आंतरिक परावर्तन और इसका दोनों का दोनों शर्थ, तो देख लिए, चलिए आता है कोशन नमोर 13 के दरफ, ओप्टिकल पावर क्या है, ओप्टिकल फाइवर, ओप्टिकल पावर, यह एक must watch वाला कोशन जो है यहाँ पर, और अगर most important में से एक कोशन आपका पर आगिया है, इसको miss मत करना, यह एक आपका most important है, इसको miss मत करना, चाहे English हो पर लो, चाहे Hindi हो पर लो, आपकी मर्जी परना जरूर है, मेरे प्यारे दोस्त, तो चलिए कहता है, ओप्टिकल फाइवर क्या है, ओप्टिकल फाइवर, ध्यान से, यह एक प्रकासित युक्त बिना त्रिवता च्छ, बिना त्रिवता च्छ के परकास को जो लाइट है उसको एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर प्रिसित किया जा सकता है, यह पुर्ण आंतरिक प्रावर्तन के सिधान्त पर कारी करता है, इसके केंद्रिय भाग में उच्च कोटी के काच्च या यह कम अपवर्तन में आवरन से घिरा रहता है जिसे क्लेडिन भी कहा जाता है क्लेडिन भी एक कवर से ढखा रहता है जिसे जैकेट कहा जाता है एक से लेकर कई सौ फाइवर मिलकर केवल बना लेते हैं ठीक है करते हैं इसका विधुद संकेतों को भी सुदू रस्थानों पर भेजने में भी किया जाता है तो यह सारे के सारे अप्टिकल फाइवर के प्रवेशा और यूज होते हैं ठीक है तो चली मेरे प्यारे दोस्त आते हैं आगे के कोशन के तरफ जो कि याद कर लिजे और पांच ही कोशन तो आपको पढ़े परना मेरे प्यारे दोस्त इससे ज्यादा नहीं परना है पांच कोशन भी पढ़ोगे आपका काम बन जाएगा चली कहता है वियम तरंग वे तरंग यानकी आपका स्काइवेब वैसा वेब है जो ट्रांस्मीटर के आकास तरंग या आयूसुफेरिक तरंग कहलाती है ठीक है इसका जो दो मेगाहट से तीस मेगाहट तक आवर्थी परास की होती है आयन मंदल से प्रावर्तित होने वाले तरंग की यह कम आवर्थी है एक बात याद रखना मेरे दोस्त यह आपका बहुत इंपॉर्टन कोश आता है जहां नुटन मैक्स आयन मंदल में इलेक्ट्रोन घनत्व है ठीक है चलिए मेरे दोस्त अब हैसे स्काइवेब आंतरिक वेब स्पेस वेब तरंग जो ट्रांस्मीटर एंटीना से रिसीवर एंटीना तक या तो सीधे या पिर्थवी के ट्रांस्फोर्मर छेत्र से प्रावर्तित होकर पहुंशती है उसे हम लोग कहते हैं आंत्रिक तरंग या ट्रांस्फोर्मिक तरंग कहलाता है ठीक है यह अती उच आवर्तित वह तो कितना दो से तीस था ना लेकिन इसका जो स्पेस वेब का जो आपका ट्रांस्मीटर होगा ना वह 30 मेगा हट से लेकर यह भी आपका बहुत इंपर्टेंट है फ्रॉन होफर लाइन और आप जब भी उठाकर देखोगे न तो यह सारे कोशन आपको मिल जाएंगे कहीं भी उठाकर देख लेना फ्रॉन होफर रेखाएं क्या है लास्ट कोशन आज की इस वीडियो का जो कि आपका फिजिक्स का लास्ट कोशन होगा द्याँ से देख लीजागा सेक्शन सी का सी का लास्ट कोशन चल रहा है बस चलिए कहता है सुर्ये के प्रकास से लगतार वन पट प्राप्थ होता है इसमें साथ रंग दिखलाई पड़ते हैं फ्रॉन होफर नाम के एक विज्णी के नेक अच्छे यं और यह कोशन मैंने पिछली वीडियो में भी जो मैं पढ़ा रहा था तो इसको मैंने एक्स्प्लेन किया था कि कितना ज़्यदा इंपॉर्टेंट है और यह एक्जाम में कितना अधा महतु रखता है लेकिन मत्य ए रेखा लाल रंग के आखरी छोर में बी तथा सी रेखा ला रंगी के मध्ध में इहरा रंग के नजदीक एफ आस्मानी के नजदीक जी नीला के भाग में तता एच और के रेका बैंगनी रेखा के तो आपका जो रेंबो का पुरा कलर बनता है ना साथ उस कलर मिला ले ना आपका बन जागा इन रेखाओं की उपस्तिती का कारण क्रि दोस्ति कंपीट होता है सिख्टी नबर ध्यान से दिखिएगा कहता है डू एक्सओ्रेग घामा रेद्द एप सेम नेचर ऑफ उरीजीण क्या एक्सुरेग ढमलों सेमुए तो मेरे प्यारे दोनों का दौना जो ऑरिजीण यहता है इक्सिरे येंक का कन्टीनिवाई और अ सटत कीरण की उत्पत्ति की व्याख्या इस प्रकार दी जाती है, कि जब कभी आविस्ट कन तुरित होता है, तो विधुदीट्युम्ब किया तरंग, इलेक्ट्रोमाटिक वेव, उत्पन करती है, ठीक है, इलेक्ट्रोन भी, एक आविस्ट कन है, जब वह लक्ष टार्गेट से टकराता है तो उसका अब मंदन होता है और वह X-ray उत्पन करता है ठीक है X-ray का समझ गया है आते हैं हम लोग नेक्स्ट आगे कहता है अभी लाक्षिनिक X-ray की उत्पत्ती की व्याख्या जो तुबारा से यही आ गया Y-ray की उत्पत्ती अस्थाई नुकलियस को नित्तम उर्जा होती है और वह भूद अशा ग्राउंड स्टेट में होता है इसे अधिक उर्जा वाले कन का फोटोन द्वारा बंबारित कर उत्तेजित किया जा सकता है जब कोई उत्तेजित नुकलियस भूद अशा में आता है तो वह वाई क्रेंद की उत्ति होती है कोई दिकर मेरे प्यार दोस्त कोश्चन में स्वेंट्रिंग कता है वाट व्य अंडर्स्टाइड बाइफ फोटो इलेक्टरिक एफेक्ट और अट्टा मारों वी वीई है वी वियाई है यादम इसको ऐसे वी टिक कर लेना वैसे तो सहार वो से इलेक्ट्रों उत्ष सरजित होता है इसे विधूत की उत्पत्ती होती है इस घटना को परकासस विधूत प्रभाव फोटो उलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं समझगे फोटो एलेक्ट्रिक इफेक्ट उसका आब आप फिगर भी देख लेना इसका आविसकार सबसे पहले एक टेली ग्राफ ऑपरेटर विल स्मिथ ने 1873 इस भी में किया था फिर कुछ वर्स बाद 1887 में हर्ट ने भी इसकी पुष्टी की उसने कहा कि कैथोर्ट पर पर पैरा बैगनी पर कास अल्ट्रा वालेट डालने से इस नलिका से विधूत्वी सर्जन सुगमता से हो जाता है फिर एक वर्स बाद हाल्वेस ने हर्ट के पर दिया बल्व के अंदर जस्ते को दो प्लेट ए और सी में रखा इसमें एक प्लेट पॉजिटिव ते था दुसरा नीगेटिव में जुरता था ठीक है जुरा रहता था इन्हें एक गल्वनिमेटर के द्वारा विधूत्वी से जोड़ा जाता था उसके बाद नीगेटिव प्लेट पर पर पर्काश डालने से घल्वनि में श्रेप होता है बंद कर देने पर बीचेप सुनने हो जाता जया ने यह निसी के यह हो जारा था इसका अर्थिया निकला कि केवल निगेटीव प्लेट पर ही पारा बैगनी परकास डालने से धारा परवाइद होता है हौलवेस इस घटना का कोई कारण बतला नहीं सके अखिर ऐसा क्यों होता है तो उसका कोई विए से रीजन नहीं बता पाए ठीक है फिर आते हैं आगे हमारे जेजे थॉंसन साहब उनीजस्व में जेजे थॉंसन तथा पी लेनाड ने अपने परयोग में दिखला है कि इस्पेरिमेंट में यह बताया कि धात्व response रейजे प्रकास इंचेर्ज निकलते है यह कन इलेक्टरॉन के समान अघ्ण इसे फोटव प्रकास नहीं होती है लेकिन एपर अगर आप अपर प्रकास जालोगए तिये बात साभित होने वाली नहीं है तो कितने साइंटिस्ट लगए मेरे भाई आपको फोटो फोटो इलेख्री एक को सम्झाने के लिए देख मेरा भाई एक आपका डवलू समीथ 8813 में जिन्होंने ये बताय याफ फोटोएलेक्ट्रिक और फिटोएलेक्ट्रों क्या होता है चली कोशन नमर 18 जो कि आपका वन अप दो मुस्ट इंपोर्टेंट सौ बार में से 99 पार पूछा जाने वाला कोश्चन आपके स्क्रीन पर दो नमबर में यह पूछता है मेरे प्यारे दोस्त G तो अर्ध चालक पर दाथ की बीच में होते हैं रर्ध चालक परदाथ एब вызовड ही परदाथ की बीच में होते हैं जर्मैनियम तत्ता सिलिकन अर्ध चालक परदाथ सुध अर्थ चालकों की चलकता कमरे की ताप पर बहुत कम होती है कुछ अपद्रव मिलाने पर परिमानी क्रिस्टल को चलकता मिलाए गए अपद्रव की द्रवमान एवं प्रकार पर निर्वय करती है मिलाया गया उपर द्रव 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 यनकी डोनर अत्वा ग्राही एक्सेप्टर किसी भी परकार का हो सकता है यदि शूध जर्मेनियम अर्थ चलकता है जो की चतु सयोगी तत्व है परिमान में पंच सयोगी तत्व जैसे आर्सेनिक मिलाया जाता है तो इससे जो परदाथ बनता है उसमें इलेक्टॉनों तथा अधिकाव मिरता इस परकार बने क्रिस्टल को एंपरकार का ठीकता अत्वा दाता परकार कर सथालिकता कहा जाता इसी तरीके से इसका उल्टा होता है in pan जर्मेनियम में कमर्स ट्रहता है को जो निर्म करने में मदद करते हैं इस परकार काड़ी जलकते को पीटाइबा से हमारे प्यारे दोस्त N-type और P-type semiconductor देखो हिंदी इंग्लिस कोई matter नहीं करता है आपके पास question चला गया न अब आप उसको जैसे भी पढ़लो चाहे हिंदी में पढ़लो इंग्लिस में पढ़लो पर लो पस यहीं चीज को matter रखना ठीक है मैं वैसे जुलाई मंद से आपका जित सकता है लास से भी किया जा सकता है आइसो टॉप्स क्या होता है यह एक important question है तो कहता है एक ही तत्व के ऐसे परवानु जिसके जिसके atomic नमबर समान प्रंतु atomic वेर्थ असमान हो तो उस तत्व को आइसो टॉप्स कहते हैं अता इसे किसी भी रसाइनी के लिए दोर अलग करन हाई रोजन दो पर्मानू भार वाले को डियर्टियरियम या भारी हईड्रॉजण और । तता तीन क्रॉप्स को प्रिट्यरियं कहते हैं थि कहते हैं इनहीं क्रमसा एच फू एच्टू हें See oxygen के 3 और मार्न वार क्रमसा सुल्हां तता सत्रह और था रहा है क्लोरीन के दू आइसो ट्रॉप से जिनके प्रवानों 35 और 37 है तो यह आद रखेंगे कोर्शन नमर्ट ट्वेंटी जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट जो कि बहुत बार दस बार में से पूछने वाला है 2003 में आपका एजाम आता है नुकलर फीजन और नुकलर नुकलर फीजन में क्या अंतर है दोनों का क्या क्या समझते हैं आप इससे बताएं बहुत इंपॉर्टेंट टो इंटीर कोर्शन जो कि लास्ट कोर्शन है आज की इस वीडियो का मिस मत कीजेगा मेरे प्यार दोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट ह ओटमन और स्टार्समैन ने एक नवीन खोज की ठीक है जो कि आपका नुकलियर फीजन है उसका खोज ओटमन और स्टार्समैन ने जो कि 1939 में इसको खोज की उन्होंने देखा कि जब यूरेनियम पर त्रिवगामी निट्रोन की बंबारी की जाती है तब यह दो खंडों में टूट जाते हैं इसके अलावा इसमें अन्य निट्रोन तथा बहुत अधिक उर्जा भी उत्पन होती है इस घटना को नाविकिये भी खंडर कहते है इस घटना सुत्पन उर्जा को नाविकी उर्जा कहते है इसे निम्न समीकरन से दिखलाए गिया है यहाँ पर आप इसका समीकरन देख सकते हो हम नीट्रोन को लिए इस पीडिया अपका बैडियं और किपट्रों में थिक है यू का टूढ गिया आगे फिर है इसी का है नहों पर देख सकते हो यू 235 सभी का यहां पर आप इसका देख लेना इस किरिया में 3 नीट्रोन प्राप्त होते हैं यह से बहारी नाविक निरमान होता है इसकी मात्रक हलके टत्वों के रूप में परिनत हो जाते हैं यह anusar होता है इस क्रिया को नभी किये संगलन या उसमा नभी किये प्रतिक्रिया भी कहते हैं नुकलर फ्यूजन कहते हैं बैठे के नुसार या क्रिया सूर्य पर बड़ावर दो तरह से होते हैं ठीक है कौन-कौन दो तरह के से तो प्रोटोन डू चक्र दौर और कारवन नाइट्रोजन च झाल, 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 झाल